हाई फ्रेंड्स वलिकाइन चानल फैक गनेशा तो दोस्तो घर में कौकरेज की समस्या से है परिशान तो अपना ये घरेलियू उपाएं जीहा दोस्तो बारिश के मोसम में कौकरेज और किडे मकडे सबसे जादा परिशान करते हैं खाने पिने की जगव पर किचन में सबसे ज़्यादा कॉक्रेज पाए जाते है तो दोस्तो अक्सर लोग घर में कॉक्रेज की समस्या से परिशान रहते है ऐसे में लोग घर में तरह तरह के उपाई करते है हलाकि मार्केट में कॉक्रेज भगाने के लिए कई तरह के प्रोडॉक्ट्स मौजूद है हलाकि ऐसे चीजों में केमिकल ज्यादा होता है कॉक्रेज भगाने वाली रासाइने चीजों से स्वास्त पर भी असर पड़ता है तो दोस्तो ऐसे में कई लोग कॉक्रेज भगाने के लिए घरेलू उपाया इस्तमाल करते हैं तो दोस्तो आईए चांते हैं इस वीडियो की माद्धियम से कि ऐसे कौन से घरेलू उपाया है तो दोस्तो इसे पूर मेरी चायल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल उइकान प्रेस करके आल बटम लर क्लिक जरूर करें तो चलो शुरात करते हैं वीडियो से तो दोस्तो नमबर एक तेजपत्ते का इस्तमाल जहां दोस्तो तेजपत्ते में काफी तेजगंद होती है जिससे कौकरेज भाग जाते है घर में जहां कौकरेज हो आप वहां तेजपत्ता की कुछ पत्तिया मसल कर रख सकते है दरसल तेजपत्ता को हातों से मसलने पर हलका तेल नजर आता है इस तेल की गंद से कौकरेज भाग चाते है कोशिश करे ये समय समय पर पत्तिया बदलते रहे तो दोस्तो नमबर तो लोंग की गंद कौकरेज भागने के लिए लोंग की इस्तमाल किया जाता है लोंग की तेज गंद से कौकरेज भाग चाते है आप कीचन में दराजों में और डोरुम में की अलमारी में लोंग की कलिया रग सकते हैं इससे आसानी से कौकरेच भाग चाहेंगे तो दोस्तो नमबर 3 बेकिंग पाउडर और चीनी जिहाँ दोस्तो घर में कौकरेज होने पर आप एक कटोरे में बेकिंग पाउडर और उतनी ही मात्रा में चीनी मिलाद ले अब इस मिसरंगों कौकरेज वाली जगों पर चीनी के मीटे स्वात से काकरेज जगों पर आएंगे और बेकिंग सोड़ा उन्हें मारने का काम करेगा आप समय समय पर ऐसा करते रहे तो दोस्ता नमबर चार केरोसीन ओईल का इस्तमाल जिहा दोस्तों कौकरेज और कीडे भगाने के लिए लोग केरोसीन ओईल का भी इस्तमाल करते हैं केरोसीन ओईल से कौकरेज भाग जाते हैं हलाकि इसके शिड़काव के बाद बदबू हो जाती है तो दोस्तो नमबर पाच बोरेक्स का इस्तमाद जीए दोस्तों आपके जहां भी काकरेश दिखे आप उच जगा पर बोरेक्स पाओडर चिड़क सकते हैं हाला कि बोरेक्स पाउडर से बच्चों को दूर रखने की ज़रोत है क्योंकि ये स्वास्त के लिए हानी का रख होता है तो दोस्तों कोशिश करें कि रात में इस पाउडर को छिड़काओ करें तो दोस्तों इस तरह ये पाच खरेली उपा है इसे करके आप काकरों से चुटकरा पास सकते है तो दोस्तों आपको यडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा धन्यवाद